finology पे आप रिलाई करते हो सही एडवाइस के लिए, अनबायस्ड ऑनेस्ट ओपिनियंस के लिए। अब ये हम म्यूचुअल फंड में तो हर साल कई सालों से करते थे, सोचा इस बार Insurance के लिए भी इस साल से ये शुरू करते हैं। हर साल अगर हम आपको scientifically picked best insurance plans लेके आए और आपको सामने दिखाएं कि कैसे हमने पिक किया, जिनको नहीं पिक किया उनको क्यों नहीं पिक किया, ताकि आपको भी पता चले कि कैसे हम पिक कर रहे हैं और डाउट की कोई बात ही ना रहे। तो इस वीडियो में मैं लेके आ रहा हूं इंडिया के best term plans for 2024 picked scientifically by our team. अब देखो, कहने को तो ना ढेरों Insurance कंपनियां हैं, life insurance कंपनियां जो अब आपके स्क्रीन पर हैं और इनके ढेरों life insurance प्लान्स हैं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आपने मेरे पिछले life insurance के बेसिक्स वाले वीडियो को देखा होगा। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपने देखा है, नहीं देखा है तो इस life insurance वाले वीडियो को देख लीजिएगा, जिससे एक life insurance में आपको क्या-क्या देखना है, क्या होता है अच्छा life insurance, क्या होता है बुरा life insurance, ये बेसिक्स क्लियर हो जाए। तो जब आप ये वीडियो देखोगे आपको पता चलेगा कि life insurance हमेशा term plan ही लेना चाहिए। इसलिए इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं life insurance की, लेकिन हम डिस्कस करेंगे सिर्फ best term life insurance plans के, क्योंकि वही लेना चाहिए। पूरी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। तो अब हमने best term plans तक पहुंचने के लिए कुछ पांच छह इंपॉर्टेंट फिल्टर्स यूज किए। तो सीधा वीडियो की तरफ चलते हैं और अपना पहला फिल्टर डिस्कस करते हैं। तो जो पहला फिल्टर है ना, वो है क्लेम सेटलमेंट रेशियो। इसका सिंपल सा मतलब है कि अगर 100 क्लेम उस कंपनी पे फाइल किए जाते हैं कि हमको हमारा Insurance कवर चाहिए, हमारे साथ ये हादसा हुआ है, तो कितने क्लेम्स में कंपनी एक्चुअली पैसा देती है। अब हमने एक बेंचमार्क रखा है 98.5, यानी हम उन्हीं कंपनियों को आगे इवैल्यूएट करना चाहते हैं जो 100 में से 98.5% क्लेम्स को क्लियर करती है, यानी सिर्फ 1.5% या उससे कम क्लेम्स में वो पैसा नहीं देती है, बाकी में वो पैसा देती है। जैसे ही हमने ये फिल्टर लगाया, ढेरों life insurance कंपनीज में से बहुत कुछ कंपनियां फिल्टर हो गई और ये 9 कंपनियां बची जिनका सच में क्लेम सेटलमेंट रेशियो 98.5 से ज्यादा है। यानी ये वो कंपनियां हैं जिन पे आप भरोसा कर सकते हो कि मोस्ट प्रोबेबली आपके परिवार को अगर आपको कुछ होता है तो पैसा मिलेगा। तो इन कंपनियों पे इस डेटा के आधार पे हम कह सकते हैं कि हम भरोसा कर सकते हैं। अब देखो, जब हम ये डेटा देखते हैं ना, तो बहुत एक्सेप्शनल और कुछ शॉकिंग रिजल्ट्स भी आते हैं। हम सबको हमेशा सबसे ज्यादा लगता है कि सबसे डिपेंडेबल तो एलआईसी है, लेकिन एटलीस्ट ये डेटा हमें बताता है कि 4 कंपनियां ऐसी हैं जिनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो 99% से भी ज्यादा का है और एलआईसी का 98 पॉइंट कुछ है। तो इस डेटा को अगर मैं देखूं तो एगॉन हो, भारती हो, बजाज हो, मैक्स हो, ये आउट परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन ठीक है, हमारा बेंचमार्क 98.5 था, तो जो 99 से नीचे भी हैं उनको भी हम रखते हैं। तो अब हम सेकंड फिल्टर की तरफ चलते हैं। अब ये डेटा बहुत आसानी से आपको भी ट्रांसपेरेंटली Ditto Insurance की वेबसाइट में मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब ये नौ कंपनियां जब आ गई तो अगला पैरामीटर क्या होना चाहिए? देखो, अगला पैरामीटर बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार क्या होता है, कोई कंपनी ऐसी है जिसने साल भर में चार ही क्लेम बेचे, यानी वो Insurance बिजनेस को एट स्केल करती नहीं है, वो इतनी छोटी है कि आपको पता नहीं है कि दस साल बाद, बीस साल बाद वो कंपनी सच में एग्जिस्ट करेगी भी कि नहीं। वो बहुत ही छोटी कंपनी है, उसका अता पता नहीं है या वो life insurance को लेके सीरियस नहीं है। तो ऐसे नॉन सीरियस या बहुत स्मॉल प्लेयर्स पे मैं अपनी रेप्यूटेशन रिस्क नहीं करना चाहता, और मैं ये नहीं चाहता, क्योंकि life insurance ना एक बहुत लंबा कॉन्ट्रैक्ट होता है। हेल्थ Insurance, चलो Insurance कंपनी डूब गई, साल भर का कॉन्ट्रैक्ट है, मैं अगले साल नई पॉलिसी ले लूंगा। Life insurance आप पच्चीस, तीस, पचास साल के लिए ले रहे हो, दस साल बाद कंपनी डूब गई, तब आप चालीस के हो गए, आपको term plan महंगा मिलेगा। हम तो life insurance लेते ही जल्दी इसलिए कि सस्ता मिले और फिर हमेशा वही term plan चलता रहे, इसलिए यहां पे ना स्केल और रिलायबिलिटी बहुत जरूरी होती है। तो इसके लिए हमने दो पैरामीटर्स लिए, वॉल्यूम ऑफ बिजनेस, यानी वो कंपनी कितना बिजनेस करती है पर ईयर, और इसके अलावा दस हजार क्लेम्स अगर उस कंपनी पे होते हैं तो उसमें से कितने परसेंटेज में कंप्लेंट्स आती हैं, कोई ना कोई डिससेटिस्फैक्शन पॉलिसी होल्डर को होता है। तो ये दो डेटा हमने लिए, वॉल्यूम और कंप्लेंट्स देखते हैं डेटा। एक ना अगर आप इस लिस्ट को ध्यान से देखोगे तो एक सरप्राइजिंग चीज आएगी। दो कंपनियां ऐसी हैं जो पिछले पैरामीटर में क्लेम सेटलमेंट में बहुत अच्छा कर रही थी, एगॉन और भारती, जिनका क्लेम सेटलमेंट 99% से ऊपर था। लेकिन यहां हम देख रहे हैं कि एगॉन का तो बिजनेस ही बहुत छोटा है, उसने पिछले कुछ सालों में ऑन एन एवरेज तीस करोड़ रुपए ईयर का बिजनेस किया है। और एक और चीज देखो, अगर आप देखो कि सबसे ज्यादा कंप्लेंट्स किन कंपनियों के अगेंस्ट हैं, तो सबसे ऊपर है भारती और उसके बाद है एगॉन। एक पे एक सौ चालीस कुछ कंप्लेंट्स हैं पर टेन थाउजेंड क्लेम्स और दूसरे पे चौवालीस। और बाकी कंपनियों को आप देखोगे तो कोई पांच पे, कोई दस पे, पंद्रह पे। तो इन दो कंपनियों पे बहुत ज्यादा कंप्लेंट्स हैं और एगॉन का तो साइज भी बहुत छोटा है। तो इस कारण से 99% के ऊपर जो चार कंपनियां थी, एगॉन, भारती, बजाज, मैक्स, उसमें से अगला पैरामीटर लगाते ही दो कंपनियां एलिमिनेट हो जाती हैं। और यही आपको बताता है कि ये मेट्रिक कितना इंपॉर्टेंट है। हम सिर्फ क्लेम सेटलमेंट देख के Insurance नहीं ले सकते, ये मेट्रिक हमें ये बताता है। अब तीसरा मेट्रिक आता है अमाउंट सेटलमेंट रेशियो, क्योंकि कई बार ना ऐसे केस होते हैं कि क्लेम सेटलमेंट रेशियो कंपनियों को भी पता है आप देख रहे हो, तो उसको बढ़ाने के लिए कंपनियां दो लाख, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख के क्लेम क्लियर कर देती हैं, ताकि परसेंटेज में नंबर ऑफ क्लेम सेटल में वो हाई रहे। और एक मान लो कोई बड़ा क्लेम है पांच करोड़ दस करोड़ का, उसको रिजेक्ट कर देती है। तो नंबर ऑफ क्लेम सेटल में वो हाई रहेंगी, लेकिन अमाउंट सेटलमेंट मान लो सौ पॉलिसी मिला के टोटल क्लेम कंपनी पे पचास करोड़ का हुआ, किसी ने एक करोड़ का किया, किसी ने पचास लाख, किसी ने पांच करोड़, तो पचास करोड़ में से कंपनी ने कितना अमाउंट दिया, यह है अमाउंट सेटलमेंट रेशियो।
अब कंपनी ऐसा कर रही है कि नहीं, पॉलिसी को पिक एंड चूज, छोटी पॉलिसी क्लियर, बड़ी पॉलिसी रोक लो, कंपनी ऐसा कर रही है कि नहीं, ये दिखता है इस रेशियो से। क्योंकि देखो यार, अगर कंपनी ऐसा नहीं कर रही है तो फिर क्लेम सेटलमेंट रेशियो और अमाउंट सेटलमेंट रेशियो आसपास ही होना चाहिए ना, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत चलो ऑपरेशनल लीवे मैं उनको दे दूं कि कोई ऑपरेशन में प्रॉब्लम आ गया, कोई ओवर इंश्योर्ड था, कुछ भी थोड़ा बहुत, तो चलो मैं उनको तीन परसेंट का एक डिफरेंस देने को रेडी हूं। तो अब हमारा क्लेम सेटलमेंट रेशियो का मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या था, वो था 98.5%। उसमें से चलो मैं इस, इस रेशियो के लिए तीन परसेंट माइनस करने को भी रेडी हूं। इस पे हम आ जाते हैं 95.5%। और जैसे ही मैं ये फिल्टर डालता हूं ना कि अमाउंट सेटलमेंट रेशियो मिनिमम 95.5% होना चाहिए, हमारी लिस्ट में से तो जो कंपनियां निकल गई, सुन के आपको दुख होगा, वो है टाटा, निपॉन, बजाज और एचडीएफसी। शायद इस लिस्ट में एलआईसी के बाद सबसे बड़े जो ब्रांड्स हैं वो अमाउंट सेटलमेंट रेशियो में कम होने के कारण एलिमिनेट हो जाते हैं। और ये मैं नहीं कर रहा हूं, ये डेटा कर रहा है, ये डेटा बोल रहा है। और अब हम बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट के साथ शुरू हुए थे, ये चार कंपनियां निकलने के बाद best term insurance company of India में सिर्फ तीन कंटेंडर्स बचे हैं, कोटक, एलआईसी और मैक्स, सिर्फ तीन कंटेंडर्स। अब अगला पैरामीटर पे आते हैं, स्टेप नंबर फोर, ये है सॉल्वेंसी रेशियो। अब सॉल्वेंसी रेशियो यानी कंपनी की आर्थिक स्थिति कितनी अच्छी है ये जानना। कहीं कंपनी कुछ साल बाद बैंकरप्ट तो नहीं हो जाएगी, वो खुद के बिजनेस को कितने अच्छे से कर रही है, उसकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कैसी है, ये सारी चीजें ये रेशियो हमको बताता है, सॉल्वेंसी रेशियो। अब ये मिनिमम दो होना चाहिए या उससे ज्यादा हो तो बहुत अच्छी बात है। तो कोटक और मैक्स का तो ये दो से ऊपर है, लेकिन चलो एलआईसी का दो से जरा सा नीचे है, लेकिन इसे भी इस लिस्ट में इंक्लूड कर देते हैं क्योंकि गवर्नमेंट की कंपनी है, बहुत गवर्नमेंट अपना रेप्यूटेशन, अपनी गुडविल इस कंपनी के साथ अटैच करती है, तो ऐसा नहीं होगा कि एलआईसी बैंकरप्ट हो जाए और प्रीमियम अमाउंट पे ना कर रही हो, इसलिए ये रेशो इस पे एलआईसी पे इतना स्ट्रिक्टली अप्लाई नहीं होना चाहिए। इसीलिए इस रेशो के फिल्टर से हम चलो तीनों कंपनियों को पास कर देते हैं, हम नहीं हटाते एलआईसी को, और हम एलआईसी को भी हमारे अगले पैरामीटर की तरफ लेके चलते हैं। अब हम स्टेप फाइव पे आते हैं, कॉस्ट ऑफ पॉलिसी। यार पॉलिसी बजट में भी तो आनी चाहिए, अफोर्डेबल भी तो होनी चाहिए। तो हम इन तीनों के कोट्स को ना आप खुद कर लेना, ये मैं करूं ये जरूरी नहीं, मैंने तो करके देख लिया, लेकिन मैं चाहता हूं आप भी ये करो कि आप तीनों के कोट्स को एक बार कंपेयर जरूर करिएगा और हम तीनों से ना सिमिलर पॉलिसी के कोट मंगाइएगा। इसमें डिट्टो आपकी हेल्प कर सकता है। आप डिट्टो की वेबसाइट में जाओगे, आपको कई सारे हेल्पफुल ऑनलाइन टूल्स मिलेंगे जहां आप अपनी सैलरी, एज, गोल्स ये सब चीजें डाल सकते हो। तो डिट्टो आपको बताएगा कि आपके लिए सही ड्यूरेशन क्या होगा term plan का और सही कवर अमाउंट क्या होगा, तो वो आप डिट्टो से ले लो। और फिर इन तीनों प्लेयर्स से मैक्स हो, कोटक हो, एलआईसी हो, इससे आप एक कोटेशन ले लेना प्योर term plan का, और आपको दिखेगा कि एलआईसी का जो कोट है, जो प्रीमियम है, वो काफी ज्यादा हाई है। अब इसका जस्टिफिकेशन कई लोग करते हैं कि वो सरकारी कंपनी है, वो भरोसेमंद है और बहुत सारी चीजें, लेकिन आप एक बार कॉस्ट डिफरेंस देखना, अगर आपको वो जस्टिफाइड लगता है तो आप लीजिए, लेकिन मुझे पर्सनली वो जस्टिफाइड नहीं लगता है। भारत में ऐसा नहीं हुआ है कि कोई रेप्यूटेड प्राइवेट Insurance प्लेयर हो जो डूब गया हो, बैंकरप्ट हो गया। वर्स्ट केस में यह होता है कि गवर्नमेंट बीच में आती है और कोई स्ट्रगलिंग Insurance कंपनी को किसी बड़े प्लेयर के साथ मर्ज कर देती है। हमने येस बैंक के भी केस में देखा था, जब वो बैंक डूब रहा था तो उसे डूबने नहीं दिया गया, एसबीआई ने उसमें इन्वेस्टमेंट किया और वो कंपनी आज ठीक चल रही है। उसी तरीके से Insurance प्लेयर्स में होता है और आगे भी होगा। हाँ, ये ध्यान रखना है कि आप अच्छी बड़ी साइज की Insurance प्लेयर के पास जाओ, बहुत छोटी कंपनी होगी तो गवर्नमेंट भी उसको बचाने नहीं आएगी, तो ये साइज का आपको ध्यान रखना है। लेकिन मुझे प्राइवेट प्लेयर्स के साथ अगर वो हेल्दी हैं, अच्छे हैं, बड़े हैं, तो मुझे उनके साथ सेफ्टी का प्रॉब्लम नहीं लगता है और कॉस्ट वाइज भी वो एलआईसी से काफी सस्ते होते हैं। तो पहला, हायर कॉस्ट के कारण मैं एलआईसी रिकमेंड नहीं करूंगा, और दूसरा, बहुत सारे राइडर्स जो अवेलेबल होने चाहिए, जो जरूरी हैं, उस तरह के राइडर्स कई बार एलआईसी के प्योर term plan में अवेलेबल नहीं होते हैं, तो ये भी एक डाउनसाइड है। तो अब हमारे पास दो चॉइसेस बचती है, कोटक और मैक्स। अब पर्सनली मेरी फर्स्ट चॉइस मैक्स होगी। रीजन सिंपल है, हायर क्लेम सेटलमेंट रेशियो है, हायर अमाउंट सेटलमेंट रेशियो, और कंसिस्टेंटली ये इस लिस्ट पे अमंग्स द टॉप प्लेयर्स रहता है। लेकिन कोटक में भी कोई बुराई नहीं है, तो आप अपने लिए दोनों पॉलिसी के कोट को कंपेयर कर लेना, देख लेना राइडर्स के बाद, और राइडर्स कौन से लेने हैं ये ध्यान रखना। आपको एक्सीडेंट कवर भी लेना है अपने term plan के साथ, आपको क्रिटिकल इलनेस भी लेना है, डिसेबलमेंट बेनिफिट वाला भी राइडर आपको लेना है, और आपको वेवर ऑफ प्रीमियम राइडर भी लेना है। ये चार राइडर आप ध्यान रखना, दोनों कंपनियों से आप चाहो तो कोट ले सकते हो। लेकिन जब आप इन दो के कोटेशंस लोगे तो उसके पहले आप Ditto Insurance को कांटेक्ट कर लेना, क्योंकि उनके क्वालिफाइड Insurance एक्सपर्ट्स जो है ना, वो आपकी सैलरी, आपके गोल्स, आपके डिपेंडेंट्स, बहुत सारे फैक्टर्स के कॉम्बिनेशन को जज करके आपको आपका सही कवर ड्यूरेशन और सही कवर अमाउंट बताएंगे, और आपके लिए सही, आपकी जरूरतों के लिए सही term plan कौन सा होगा वो आपको बता देंगे। और ये सब वो करेंगे फ्री में, और सिर्फ फ्री है इसका मतलब ये नहीं कि इसके बाद ये आपको ढेरों स्पैम कॉल्स करेंगे या कुछ भी प्रोडक्ट बेचने की कोशिश करेंगे। अच्छी बात यही है कि यहां ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, और आपको ना पोस्ट क्लेम असिस्टेंस भी मिल जाएगा। तो Ditto Insurance का लिंक ऊपर कार्ड में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो फाइनली ईयर 2024 का best life insurance company है term plan कैटेगरी में मैक्स life insurance. तो उम्मीद करता हूं हमारा ये एलिमिनेशन प्रोसेस आपको पसंद आया होगा, आपको क्लैरिटी मिली होगी। This is pranjal kamra signing off, bye bye.